पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। लालू प्रसाद यादव के परिवार की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। तेजस्वी यादव जहां Bihar में मुख्यमंत्री पद के दावेदारी की तैयारी कर रहे हैं, तेजस्वी Bihar के अगले मुख्यमंत्री बनेंगे, ऐसे पार्टी के तमाम प्रवक्ता, नेता, सांसद और विधायक इसको लेकर के चर्चाएं करते रहते हैं, तो वहीं लालू परिवार पर लगातार मुश्किलें बढ़ती चली जा रही हैं। इस बार तो तेजप्रताप यादव का भी नाम सामने आ गया है। दरअसल आपको बता दें कि Bihar में एक बार फिर से जो सरकारी तंत्र हैं वो उनकी एंट्री हो गई है। नीतीश कुमार को लेकर के बीते दिनों आपने देखा किस तरीके से तेजस्वी के साथ जाने को लेकर के काफ़ी चर्चाएं हुई थी। इन चर्चाओं के बीच में अब सबसे बड़ी खबर निकल के सामने ये आ रही है कि लालू प्रसाद यादव फिर से जेल जा सकते हैं। उनके सबसे पुराने केस को एक बार फिर से सुनवाई की मंजूरी मिल गई है। सीबीआई ने इसको मंजूर कर दिया है। केंद्र सरकार ने सीबीआई को Bihar के पूर्व रेल मंत्री लालू प्रसाद यादव के खिलाफ मुकदमा चलाने की मंजूरी दी है। सीबीआई ने यह जानकारी राउज एवेन्यू कोर्ट को दी है। इससे पहले 18 सितंबर को राउज एवेन्यू कोर्ट ने जमीन मनी लॉन्ड्रिंग मामले में Bihar के पूर्व सीएम लालू प्रसाद यादव, तेजस्वी यादव और आरोपियों को समन जारी किया था। पहली बार कोर्ट ने इस मामले में लालू के बड़े बेटे तेजप्रताप अखिलेश सिंह और उनकी पत्नी किरण देवी को भी समन भेजा है। कोर्ट ने यह कहा कि तेजप्रताप यादव की संलिप्तता से इनकार नहीं किया जा सकता है। वो इको इन्फोसिस लिमिटेड के निदेशक भी थे। ईडी ने 6 अगस्त को 11 आरोपियों के खिलाफ पूरक आरोप पत्र दायर किया था। इनमें से चार की मौत हो चुकी है। ललन चौधरी, हजारी राय, धर्मेंद्र कुमार, अखिलेश्वर सिंह, रविंद्र कुमार, स्वर्गीय लाल बाबू राय, सोनामतिया देवी, स्वर्गीय किशन देव राय और संजय राय शामिल हैं। आपको बताया कि ललन चौधरी की पत्नी की मृत्यु से जुड़ी पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी कोर्ट में प्रस्तुत की जा चुकी है। कोर्ट ने मृत्यु प्रमाण पत्र दाखिल करने का आदेश दिया था। इस मामले में अब 7 अक्टूबर को अगली सुनवाई होगी। सभी को कोर्ट में पेश होना होगा। जिस किरण देवी को कोर्ट ने समन जारी किया वो पटना के रहने वाली है। किरण देवी ने 7 नवंबर 2007 में सिर्फ तीन लाख सत्तर हज़ार रुपये में अपनी जमीन अस्सी हज़ार वर्ग फीट लालू प्रसाद यादव की बेटी मीसा भारती को बेच दी थी। इसके बाद 2018, 2008 में सेंट्रल रेलवे मुंबई में किरण देवी के बेटे अशोक कुमार, अभिषेक कुमार की नौकरी लग गई। लैंड फॉर जॉब मामले में राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव के करीबी सहयोगी अमित कात्याल को दिल्ली हाई कोर्ट ने नियमित जमानत मिल चुकी है। न्यायमूर्ति नीना बंसल कृष्णा की पीठ ने कहा कि आरोपी लगातार जांच में शामिल हो रहा है और किसी भी स्तर पर पूछताछ के लिए जारी समन से बचने की कोशिश नहीं की है। तथ्यों को देखते हुए आरोपियों के भागने की आशंका नहीं है। आरोपी 10 नवंबर 2023 से न्यायिक हिरासत में है और उसमें मामले में ट्रायल को पूरा होने में लंबा समय लग सकता है। ऐसे में आरोपियों को जेल में रखने से कोई उद्देश्य का हल नहीं होगा। इस केस में 13 अगस्त को जांच एजेंसी की तरफ छानबे नए डॉक्यूमेंट्स भी पेश किए गए थे। Bihar के पूर्व सीएम राबड़ी देवी, मीसा भारती और बेटी हेमा सहित अन्य आरोपियों के खिलाफ ईडी पहले भी समन जारी कर चुका है और अब देखिए लालू प्रसाद यादव की मुश्किलें बढ़ गई हैं।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।